चलिए इसी के साथ कॉलर जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं। पहली कॉलर हैं सुनीता जी, हरियाणा से, स्वागत है आपका। हेलो।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार मैम,
मैडम मेरे दो सवाल हैं आपसे।
पूछिए मैम।
और मैडम मेरा ये कोई एक दिन पहले भी मेरी बात हुई थी, थोड़ा मेरे को बताने में ना थोड़ा सा गलती हुई। तो जो मेरी गुड़िया की उम्र मैडम बाईस साल की है ना, उसकी कान के अंदर गुमड़ी नहीं है मैडम। जो हम कान ऊपर बिंधवा लेते हैं ना, कान बिंधवा लेते हैं आजकल की लड़कियां, उसके ऊपर सफेद छोले के बराबर गुमड़ी है। तो हकीम जी ने सोडा सोडा और चूना बताया था, उससे फर्क तो है लेकिन उससे ना उससे जलन बहुत होती है मेरी गुड़िया को।
अच्छा। हम्म।
तो मैं ये चाहती हूँ कि इसमें मंदी बूटी भी काम कर सकती है मैडम।
ठीक है।
और मेरे मेरी गुड़िया का ही सवाल है मैडम कि उसके ना दाने निकल आए थे तीन चार महीने से शरीर पर, जैसे घुटनों पर, थाइस पर, पेट पर।
हम्म
तो डॉक्टर ने खून में इन्फेक्शन बताया था, तो दाने तो ठीक हो गए हैं और मैंने उसमें उसको गोंद मोरिंगा भी दी।
हम्म
तो मैं ये चाहती हूँ मैडम वो दाने ना उसके और बढ़े मत, आगे नहीं जाए, नहीं रुक जाए।
हम्म
वैसे वो खत्म हो गए हैं दाने मैडम। और तीसरा सवाल मैं अपने लिए करना चाह रही हूँ मैडम। मेरी उम्र फिफ्टी के आसपास है जी, और मुझे तीस साल से बालों की प्रॉब्लम है सर।
हम्म।
एक बार मैंने आपसे रिक्वेस्ट की थी शैलजा जी, आपने मेरा नंबर किया था, रिक्वेस्ट की थी जी से मिलवा दीजिए सर, कि मेरा कोई इलाज नहीं है सर, इलाज बड़े बड़े हकीम से सर। तीस साल
मैम तीसरा सवाल तीसरा सवाल आपके लिए क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है? बालों से?
मुझे बाल, मेरे बाल नहीं आते मैडम, तीस साल से मुझे बाल नहीं आते मैडम। मुझे मैंने बहुत इलाज करवाए और रिक्वेस्ट भी की थी शायद एक बार, पर मैंने मैंने काफ़ी इलाज किया पर आपका कोई आया ही नहीं मैडम। तो क्या सर इसमें काम कर सकता है मेरे बालों में पंचकर्म अगर हो जाए, मैं देख रही थी तो क्या इसमें काम?
हकीम साहब क्लियर है वॉइस? ठीक
और एक बार मैं कहना चाहती हूँ कि मेरे ऊपर मेहर मुलाकात मेरे सर, क्योंकि शायद तो औरत की क्या मजबूरी होती है, या मेरे बहुत इलाज है, फर्क नहीं है जी। यही सवाल है। धन्यवाद।
ठीक जी।
हाँ जी।
हाँ देखिए, बालों के लिए दो तरह से इलाज होता है, एक तो इंटरनल, एक एक्सटर्नल, यानी एक बाहर से और एक अंदर से। अंदर से बाल उगाने के लिए हम गोंद मोरिंगा एक ग्राम रोज़ाना नारियल पानी के साथ लेना चाहिए। अगर अंदर से कोई प्रॉब्लम है तो वो अच्छी हो सकती है। अब स्किन भी यहाँ से सर के सर की स्किन अगर बंद हो गई है, बाल निकलने नहीं देती है, तो ये राई जो है, सरसों जिसे कहते हैं, जिसका तेल हम यूज़ करते हैं खाना पकाने में, इसको बारीक पीस लें या कूट लें, बहुत बारीक, और इसमें बहुत मामूली सा पानी मिलाकर और अपने सर पर ऐसे लेप कर लें। ये लेप आपके मिर्चें बहुत लगेंगी, जलन सी होगी, जितनी जलन बर्दाश्त कर सकें कर लें, बर्दाश्त नहीं हो तो फिर ठंडे पानी से आप इसको धो लें। मिर्चें एकदम ख़त्म हो जाती ठंडे पानी से या बर्फ़ से धोने में। तो ये तो सर के बालों का इलाज है, और एक दो महीने लगातार करें ये। और जब सर की जो स्किन है वो झुलस सी झुलस जाए तो फिर चमेली का तेल मालिश किया करें, वो स्किन उतर जाएगी, वो उसके खुरंट उतर गए, नीचे से जो स्किन आएगी वो बालों वाली होगी। तो ये आप दो तीन महीने कोशिश कर लें, आपको फ़ायदा हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। और क्या सवाल है?
आ, बच्चे के कान छिदे थे, उसमें आई है वो गुमड़ी।
हाँ हाँ, अच्छा, हाँ देखिए ये कोई बड़ी बात नहीं है, और वो नुस्खा थोड़ा जलता है तो पाँच सात बार वो बच्ची लगाएगी तो वो फिर अंदर से उसको ठीक हो जाना चाहिए। तो ये नुस्खा आप दें, एक एक दो दो दिन बाद लगा दिया करें वो सोडा और चूने वाला नुस्खा, वरना फिर ये है कि फिर उसे रिमूव करा दें। रिमूव करने के लिए हल्का सा ऑपरेशन होता है, यहाँ कान में एक वो लगा देते हैं इंजेक्शन, जिससे सुन हो जाता है और वो निकाल देते हैं। तो अगर बुरी नहीं लग रही तो रहने दें, ये इसका एक इलाज है।
मुंडी बूटी का इस्तेमाल करने के लिए कह रही थी, कर सकती हैं ये?
अच्छा, मुंडी बूटी आँखों के लिए होती है। आँखों में जो वबाई रोग होते हैं, जो इन्फेक्शन के रोग या आँखों में जलन या कोई आँखों का बुखार ऐसा होता है, उसके लिए होती है, इसके लिए नहीं होती। इसके लिए तो आप ले सकते हैं तो नमक जैतून और खाने का सोडा एक एक चुटकी पानी मिला के लिया करें ताकि ये गांठ बढ़े नहीं और हो सकता है कि घुल के निकल जाए, तो आप ये ले सकते हैं।
दाने बच्ची के।
अच्छा देखिए, दाने और उनके निशान या इन्फेक्शन ये बहुत आसानी से ठीक हो सकते हैं। एक चुटकी या दो चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाएं और इसको आप रोज़ाना एक बार पिला दिया करें बच्ची को, तो वो उनके निशानात और दाने और इन्फेक्शन ये सब का ठीक होना मुमकिन है।
मंजीत जी हैं हमारे साथ, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो, हाँ जी।
जी मैम, कहाँ से बात कर रही हैं?
एक मुंडका से कर रही हूँ मैडम, एक बार हकीम जी से बात कराई हो।
जी मैम, कर लीजिए बात।
जी मंजीत जी, आपका स्वागत है।
राम राम हकीम जी।
जय हिंद, स्वागत है आपका बहुत बहुत।
वो एक बार हमने एक महीना हो गया भतीजे की दवाई मंगाई थी, उसके दौरे पड़ा करते,
हम्म
हम्म हम्म
तो उसके शक्ल में वो थोड़ा आराम है उन दवाई एक महीना हो गया पूरा, कैप्सूल वे कैप्सूल और ये गोंद शिया,
हम्म
उससे आराम है। ईब दोबारा मंगाई है परसों फिर, तो एक कितने डेढ़ महीना हो जाएगा उन्हें सत्रह तारीख ने ये खा गए जब, तो उसकी जो चिड़चिड़ापन ज्यादा रहे है, उसका भी कुछ है कि इस तय हो जाएगा।
हम्म
ठीक है।
जी।
हाँ देखिए, इस दवा से फ़ायदा है तो इसे तो बिल्कुल ना छोड़ें, चाहे साल भर भी दे, इनको दवाई देनी पड़े, इन्हें छोड़े नहीं। और कोई दवा चल रही है पहले से तो वो भी दीजिए। और चिड़चिड़ेपन के लिए ए, धनिया आपके किचन में है, धनिया, धनिए को अच्छे से बारीक पाउडर बना लें। और किचन में होता है ये धनिया, अच्छा धनिया हो, साफ़ सुथरा, मिलावट वाला ना हो, तो आधा चम्मच धनिया खिलाइए। और नमक जैतून आता है, नमक जैतून एक दो चुटकी पानी में मिला के नमक जैतून असली लेना, नकली बहुत मिलता है, और ये पानी उनको पिला दिया करिए दिन में एक बार या दो बार, तो उनका चिड़चिड़ापन भी जाना मुमकिन है।
अगली कॉलर हैं हमारे साथ, स्वागत है आपका। रश्मि जी, स्वागत है आपका।
जी जी मैम।
बताएं मैम, सवाल करें।
अ, मैम अ, मैं सतना से बात कर रही हूँ।
हम्म
पैंतालीस साल मेरी उम्र है और मुझे टेल बोन जो होती है लास्ट लास्ट पूंछ पूंछ जो है वो उसमें बहुत ज़्यादा दर्द है, बैठ भी नहीं पा रही हूँ और ना ही सीधे लेट पा रही हूँ।
जी मैम।
ये हमारी जब बिटिया हुई थी तब मेरी टेल बोन थोड़ी सी खिसक गई थी, उसके बाद मुझे कुछ साल एक कुछ महीने ट्रीटमेंट लिया तो सही हो गया था, टायर ट्यूब पर बैठना बताया था, फिर धीरे धीरे अपने आप सही हो गया।
हम्म हम्म
फिर आज अभी एक दो महीने से इतना दर्द है, इतनी तकलीफ में हूँ कि ना मैं कुछ काम कर पा रही हूँ, ना मैं सफ़र तो बिल्कुल ही नहीं कर पाती हूँ कुछ सालों से।
ठीक है मैम जी।
अच्छा देखो बेटा, ये हमारे जो हिप से ऊपर के डिस्क हैं और यहीं पर ये हड्डी भी होती है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, और इसका भी इलाज है। असली गोंद सियाह खरीद लें, असली गोंद सियाह, और ये आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद दूध या पानी से लेना है, और आधा ग्राम रात को खाने के बाद दूध या पानी से लेना है। दो तीन बातों का ख्याल रखना है, वज़न नहीं उठाना और वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करना है, और अगर झाड़ू पोंछे की जिम्मेदारी आप पर हो तो कुछ दिन के लिए वो बिल्कुल छोड़ दें। ये गोंद सियाह असली लें, दो बार खाएं दिन में, खाने के बाद खाना है, आधा ग्राम खाना है, यानी जैसे काबली चना होता है ना, उतना खाना है, दो बार खाना है। आप ये इस्तेमाल करेंगे तो भगवान आपको फ़ायदा दे सकता है।
कॉलर हैं हरिद्वार से ब्रजश्री कुंज जी, स्वागत है आपका।
नमस्ते मैम।
नमस्कार मैम।
न, नमस्ते सर।
जय हिंद हरिद्वार वालों, बहुत स्वागत आपका।
ये तो मेरी किस्मत है कि आपसे बात हो पा रही।
जी।
मेरा मेरा ना ब्लड प्रेशर लो ही चल रहा है हकीम साहब, और साथ में ये है कि आपने बताई कि कॉफी और हल्दी, तो क्या मैं कॉफी में ही हल्दी ले सकती हूँ दूध में बनाकर?
हाँ देखिए, अगर ले सकती हैं कॉफ़ी में हल्दी तो आप ले ले लें। और वैसे मैंने लेते हुए देखा नहीं किसी को कॉफ़ी के साथ हल्दी। और यूँ कर सकती है कॉफ़ी बना लें और दो चुटकी हल्दी खा के कॉफ़ी आराम आराम से पी लें। दिन में दो बार दो चुटकी हल्दी खाकर और ये कॉफ़ी पी लिया करें तो आपका ब्लड प्रेशर ज़रूरत के मुताबिक आना मुमकिन है।
ग्रेटर नोएडा से हैं दिव्या, स्वागत है आपका।
हाँ जी शैलजा बेटा नमस्ते।
नमस्कार मैम,
और कैसे हो?
हम ठीक हैं, आप कैसी हैं बताएं।
हेलो वीर जी नमस्ते।
जी जय हिंद, स्वागत आपका बहुत बहुत।
मेरे को ना मतलब मैं वीर जी की दवाई खा रही हूँ तो मेरे को बहुत आराम है अब। अब मेरे को एक दिक्कत हो रही है कि भाई जो बाथरूम में ना जलन बहुत होती है मेरे,
हम्म।
कौन
और उसी जगह पे अंदर की साइड भी बहुत ही जलन होती है। अब जैसे जैसे गर्मी, मैं आपकी दवाई ले रही हूँ धनिया और अलसी और काला गोंद और गोंद मोरिंगा।
कौन सी दवा खा रहे हैं?
अच्छा ठीक है।
ठीक है मैम।
हाँ जी, उससे तो मेरे को बहुत आराम है वीर जी। बस अब मेरी यही शिकायत है कि मेरे को जलन हो रही है बहुत ज़्यादा।
हम्म
और एक मेरी बेटी का बेटा है, छः साल की उम्र है उसकी,
हम्म
हम्म
उसको ना मतलब महीने में दो तीन बार फीवर, खांसी बहुत हो जाती है, कमज़ोर भी बहुत है वो।
हाँ देखिए, बच्चे के लिए विशेष दवाएं आती हैं एलोपैथ में, वो दवाएं दीजिए। और एक ये करिए कि अलसी को हल्का सा भून कर रख लें, अलसी को हल्का सा भून कर पाउडर बना लें। सौ ग्राम अलसी को हल्का सा भून कर पाउडर बना लें और इसमें पचास ग्राम भूसी इसबगोल मिला दें और ये इसका वज़न हो गया डेढ़ सौ ग्राम। पचास ग्राम इसबगोल की भूसी, सौ ग्राम अलसी, इसको मिक्स कर दें और इसमें दो सौ ग्राम शहद मिला दें और तीन दिन बाद बच्चे को ये मिला के तीन दिन बाद खिलाना शुरू करें। आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम, पानी या दूध से ये बच्चे को दें। और आपकी तबीयत अच्छी हो रही है, ये जलन भी अच्छी हो सकती है। हो सकता है कुछ पथरी का कंकर या कुछ आपकी किडनी में हो या इन्फेक्शन हो, इन सब के लिए नमक जैतून दो चुटकी पानी में मिलाकर, दो चुटकी नमक जैतून असली पानी में मिलाकर और दिन में एक बार या दो बार ले लिया करें। आपकी ये पेशाब की जलन भी अच्छी होना मुमकिन है।
नेक्स्ट कॉलर हैं उषा जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
नमस्कार मैम,
मैडम, हमें हकीम जी के इलाज से बहुत ज़्यादा सबको फ़ायदा हो रहा है, मेरे बेटे को, मेरे हस्बैंड को। लेकिन अब मेरे को एक प्रॉब्लम हो रही है कि मेरे कैटेराइन बढ़ा हुआ आया है एक पॉइंट चार।
बताएं।
हाँ,
हम्म
तो उसके लिए मुझे पूछना है कि आ, क्या उपाय करें और कौन सी चीज़ को क्या प्रिकॉशन लें कि भाई ये बढ़े नहीं या किन से बढ़ता है।
ठीक है मैम।
हाँ।
ठीक है मैम जी।
हाँ देखिए, हमारी किडनी में एक सिस्टम है जो हमारे खून को, खून की गंदगी को साफ़ करके बाहर निकालता रहता है पेशाब के ज़रिए। तो किडनी जब ये अपना काम पूरा नहीं करती तो क्रिएटिनाइन बढ़ता है और आदमी का क्रिएटिनाइन वन पॉइंट होना चाहिए, आपके वन पॉइंट फोर है तो ये ज़्यादा है। और इसके लिए एक तो पानी खूब पिया करें, नारियल पानी पिया करें। और नुस्खा ये है कि नमक जैतून एक या दो चुटकी एक गिलास पानी में डालें और इस पानी से भुनी हुई अलसी अलसी लें और हल्का सा भूनें, ज़्यादा नहीं, बहुत हल्का सा भून कर इसका पाउडर बना लें। आधा चम्मच अलसी खा लें और ये नमक जैतून दो चुटकी पानी मिला के ये पानी पी लें, दिन में एक बार या दो बार। और फिर एक महीना लेके आप फिर टेस्ट कराएं तो आपको लाभ होना होना चाहिए।